चाड़क के समसाम की विशेश में आप सभी का स्वागत है आज का विशे है मौलनू पीरवीर इस विशे के अंतरगत हम देखेंगे कि यह चर्चा में क्यों है दवा के बारे में विस्तार से बात करेंगे और परिक्षन के बारे में जानकारी हासिल करेंगे विशे प्रारंब करने से पहले आईए देखते हैं आज का प्रश्न आज का प्रश्न है मौलनू पीरवीर दवा निम्ड में से किस फर्मासिटिकल स्वाम द्वारा निर्मित की जा रही है विकल्प A. मर्क और रिस्बैक विकल्प B. जाइडस बायोटेक विकल्प C. धारत बायोटेक विकल्प D. सिरम इंस्टिटूट ओफ इंडिया इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए इस वीडियो को ध्यान से सुने यह हैं चर्चा में क्यूं है नेचर माइक्रो बायोजी में प्रकाशित एक अध्यन से पता चला है कि मौलनू पिरावेर लेने से कैसे 24 घंटे के भीतर सार्स कोविट 2 के ट्रांस्मिशन को कम किया जा सकता है इस दवा को लेकर ये दावा जौर्जिया स्टेट यूनिवासिटी के इंस्टिटूट फोर बायो मेडिकल साइसिस के शोध करताओने किया है इसका जानवरों पर किये गए ट्राइल में यह पाया गया है कि यह संकर्मन को फैलने नहीं देता है इस कारण इसका हिूमन ट्राइल करने का फैसला लिया गया है अब बात करते हैं दवा के बारे में मॉल्नो पिराविर या MK4482-EIDD2801 एक औरल एंटिवारल दवा है मॉल्नो पिराविर दवा फर्मासुटिकल फर्म मर्क और रिस्बैक मिलकर बना रहे है शोध करताओं के अनुसार इसे लेने से कोरोना वाइरस को एक दिन में रोका जा सकता है क्योंकि इस दवा से वाइरस ब्लॉक हो जाते हैं जिससे उनका ट्रांस्मिशन नहीं हो पाता यह दवा मुख्य रूप से कोशिकाओं में RNA का एक अवरोधक है और यह वाइरस को आगे फैलने से रोकता है परिक्षन के बारे में इस दवा का परिक्षन नेवले पर किया गया था नेवला इन्फ्लूइंजा और अन्य सोशन संक्रमनों के लिए एक लोगप्रिय मॉडल है क्योंकि उसका फैफडा शरीर क्रिया विज्ञान मनुष्य के समान है यह दवा वर्तमान में कई केंद्रों पर मानव परिक्षन के दूसरे और तीसरे चरण में है चरण दो और तीन परिक्षन विभिन्न देशों में 46 थानों में COVID-19 के साथ अस्पतालों में भरती व्यसकों में मौलनू पीरावीर की प्रभाव शेलता और सुरक्षा का मुल्यांकन करने के लिए एक यांचिक, नियंतरित और नैदानिक अध्यन है पिछले वीडियो में जो प्रश्ण पूछा गया था उसका सही जवाब है विकल्प A आज की वीडियो में जो प्रश्ण पूछा गया है उसका जवाब आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं इसके साथ ही इस वीडियो को हम यहीं पर विराम देते हैं फिर मिलेंगी नई जानकारी के साथ धन्यवाद